चंद्रगुप्ट, चंद्रगुप्ट, चंद्रगुप्ट और शक्रंद को ये ग्यात हो गया कि चंद्रगुप्ट को कभी धनानंद ने मृत्यु दंड दिया था इनसे अंभिगी गुरुकुल भी चंद्रगुप्ट के शुक्चिन तक उसके लापता होने के रहस्य की तह तक पहुशने में लग गया उधर चंद्रगुप्ट की अभागन मामूरा जिसे ये लग रहा था कि चंद्रगुप्ट की मिर्ति हो चुकी है ने ये प्रण लिया और धनानंद हत्या के बदले में हत्या ही देता है वाके में बड़ा उच्छे विचार दिया है माराज आपने हत्या के बदले हत्या आज ये चत्राण ये मूरा अपने मृतक बाला के लिए वचल ले दिये कि जब तक उसके निर्मम हत्या का बदला न ले लू ने चैन से नहीं बैटूगी निदरा भोजन भोग भे ये नर पशु समान ज्यान अधिक एक नरण में ज्यान बिना पशु जान चंद्रकुप्त पृत्वी पर कई जीव मनुष्य से अधिक शक्ति शाड़ी थे गाए बैल शेर हाथी सभी मनुष्य से अधिक बलवान थे किन्तो राज किसने किया पृत्वी पर मनुष्य ने कैसे बुद्धी से तुम्हें भी बुद्धी से लड़ने वाला योध्धा बनना है चंद्रकुप्त यदि तुम अपने लक्षे को पूरी एक आगरता से प्राप्त करना चाहोगे तो आत्मिक बलवो वो कर दिखाता है कि साधार लोगों को ये असंभव लगता है तुम्हारे मन में जिजगाई शत्रु के प्रतिदयाभाव पैदा हुआ पराजनिश्चित पराजित होने वाला जुद्धा बनना है तुम्हारा सबसे बड़ा शत्रु को हने मैं हूँ खुल करो वारत जुद्धा कभी खोटी तान के निसोता चंद्रगुप्त उसे गहरी निन उसी समय आती है जा मोट से सुलादी है जा खुलादी है बढ़ा उसे पाला जा है कि अखिए है तुम दो यह से क्यों बैठी हो सब ठीक तो है ना नहीं पुरुष्तर कुछ ठीक नहीं है चंद्रगुप्त कप तक कुछ पता नहीं चलिए और जिसे पता था उस दिन चंद्रगुप के साथ क्या हुआ वो भी चला गया मैं कुछ समझा नहीं किसकी बात कर रहे हो तुम कौन चला गया अक्षे और कौन हमने उसे बस त्यार करे लिया था प्रधाना चार्रे के सामने सब को सत्य बताने के लिए लेकिन लेकिन अम्बिक और उसके दुष्च साथियों ने अक्षे को स्वस्थ घुषिद करके उसे उसे अफकाश पर बेश दिये अच्छा ऐसी बात है तो मैं बात करता हूँ अम्बिक के साथियों से कोई लाब नहीं होगा उसे हम सब करके देख चुके हैं क्या पता शायद मुझे ही कुछ पता दे यदि तुम एकागरचित हो सको अपने शरीर के साथ साथ अपने मन पर भी अधिकार कर लो तो एक साधारन शरीर भी असाधारन कारे कर सकता है चाहे जितनी पीडा हो यदि तुम्हारा मन उस पीडा को माने ही ना दो इतिहास में ऐसे कई वीरों के विवरण है जिनका सर धड़ से अलग हो गया किन्तो वो युद में लड़ते रहे रक्त की अंतिम बून तक लड़ते रहे उन युद्धाओं को गरवान्मित करो बता दो उने की अब तुमने संभाला है उनका उत्तरताइद परन्तु प्रधानाचार को पता चल गया तो मुर्क इतना बड़ा तुम्हारा ये शरीर है यदि उतनी अकल होती तो कितना अच्छा होता इसे कैसे कुछ पता चल जाएगा प्रधानाचारे को क्या पता चलेगा प्रधानाचारे को कुछ नहीं कुछ भी तो नहीं क्या हो रहा है यहां आबेक तुम सब जाकर युद क्रिया का अभ्यास करो वीर यात्रा के लिए कुछ ही दिन शेश है जाओ जी आचारे पुरुषदत काफी दिनों से मैं आचारे चानक के ऐसे भेंट नहीं कर पाया कुछ बता सकते हैं कि इस समय कहा होंगे वो मुझे इस बारे में कोई ग्यात नहीं आचारे ओ फिर तो तुम्हें इसका भी अनुमान नहीं होगा कि इस समय है चंद्र गुपत कहां है । जी नहीं आचारे मैं भी आप सभी की तरह पता कर रहा हूँ पुरुषदत यदि इस समय यहीं प्रश्ण तुम Zheng से npशारे चानक क्या पूछते तो क्या तब भी तुम्हरा उत्तर यहीं होथा यह दि आचारे चानक्य होते तो शायद मैं कहीं और होता और कदापी इन प्रश्टों का कोई तातपरे नहीं होता अचारे एक बात की प्रशंसा किये बिना मैं नहीं रह पाऊँगा जानक्य की चाटू कारिता करते करते तुम भी अच्छी तरह से बाते बनाना सीख गया हो शक्रन अब तुम्हारी बारी है हम दोने इस वाले को जो सिखाया उसने अच्छा सा सीखा अब तुम इसे अपनी कला सिखाओगे भाला अच्छु कुलच्प फिक्टना अवश्य सिखाओगा किन्तु मैं ये सिख्षा अकेले में देना चाहता हूँ क्योंकि आप लोगों की उपस्थिती में इसका ध्यान भटकेगा इसलिए है ये तुम क्या कह रहे हो शिकरत? ये कौनसी नई बात उठा के लिए है हम चले जाते हैं यहां से धन्यवाद आचारी चंद्रकुप्त अब भाला भेकते समय मेरी भुजाओं को ध्यान से देखना देखना भाला कैसे ठीक निशाने पे जाता है देखा? मैं अभी जाकर भाला लेकर आता हूँ कुछे कशमात भुणा भाला कुछे कशमात भुणा भाला कुछे कोई जाते दुसमादी नहीं तो मैं क्या कर दो इस ट्वीप से मुख्ती का और कोई रास्ता भी तो नहीं मेरे पास तानाना तोस्ता ते रिमरित्ती हो गए किरत सोच जब मैं तो ज़े उसे जीवे तावस्था में दोंगा तो परस्कार स्वरूप मुझे मेरे जिंदेगी उपाहर में देते गा परस्वरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूर शकरन ये तुमने क्या किया जिवी मूले में इस टाप उसे बाग कर अपने पुत्रे से मिलना जाता था पुत्र मोग के चाह में मैं अन्दा हो गया था और शाद मेरे बुद्धी ने काम करना बन कर दिया इसलिए शायद आदी दीरा के अनुशासन को भी भूल गया मैं कि तुमीरा में अपने पुत्र से मिलना चाहता हूँ मुर्क तुने क्या सोचा कि धनान जैसा क्रूर राजा तुझे इस चंद्रकुप्त के बदले में पुरस्कृत करेगा शमा कर देगा तुझे अरे कितना मुर्क है तु शक्रंद तुने मुर्क ता किया बेमानी दंड तो तुझे मिलेगा जानता भुने मुर्क तुने मुर्क तुने तुने देगा और मिलेगा आमेट चंदे Mush received झामेट आरे मुर्क शरेख ये झार्य जार्या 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 जार्या!!! झालो तुने जार्या वार्या झालो दमाद ये क्या कह रहा है तो तो जानता है ये तरी जान का सौधा खर रहा था मैं जानता हूँ पर आप इन्हें मत मारिये एक पिता अपने पुत्र के लिए कुछ भी कर सकता है यदि मैं इनके स्थान पर होता तो शायद मैं भी यही करता मैं भी तो इतने दूर अपने मा के लिए ही आया था पर किरपागर के आप इन्हें छोड़ दीजी इन्हें मत मारिये जम आप करते ने पुलतु आपने मुझे पुत्र कहा है ना तो बनाइए अपने पुत्र को सक्षम चलिए हमें अभ्यास करना है देखा? सीधा अपने लक्ष पे अब तुम प्रयास करोगे याओ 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 उत्तंब उत्तंब प्रणाम आचार्य, आपकी सेवा में ये जंगली कंदमूल भाली प्रस्तुत कर सकता हूँ, सुईगार करें आप संकोच न करें ये भोजन तो भागेशालियों को मिलता है ये अम्रित है मेरे ले, धन्यवाद आप करें ध्यान, मैं तो केवल आपको ये अली देने आया था कहिए क्या अचार्य वही जो आप मुझसे कहना चाहते हैं अब आप इतनी दूर, मातर फल देने नहीं आया है मुझे मेरी पतनी चित्र रूपा नाम है उसका अचार्य अब मैं तो पता नहीं इस सुंसान द्रीप से कभी बाहर जा पाऊंगा या नहीं आचार्य यदि हो सके तो उसे ढूनकर आप उससे मिलना और जब वह आपको मिल जाए तो उसे ये दे देना उससे कहना मैं जितने भी दिन जिया उसी के याद के साहरे जिया आचार्य वो सके तो उसे मुट्टी दिलवा देना धनानंद ने उसे राजा अभिसार को बेज दिया था और वो वर्षों से वही है उसे कह देना आचार्य कि मैं अब कभी उसके पास वापस नहीं लोट पाऊंगा मुझसे जो बन पड़ेगा अवश्य करूंगा वचन देता हूं आपको धन्यवादा जारिये चंद्रगुप्त आपसे प्रश्रिक्षन नहीं ले पाया इस बात का खेद है मुझे सारा भारत जानता है कि ध्वनी भेदन युद कला में आपका कोई सानी नहीं है इसी कला की शिक्षा दिलवाने मैं चंद्रगुप्त को लाया था यहां किंदो आपने जो शस्त्र ना उठाने की शपत ली है अपने परिवार को खो देने का दुख है इसलिए जिन शस्त्रों के लिए मैंने अपना सब को छोड़ दिया था जीवन में वो शस्त्र वो ध्वनी भेदन कला मेरा आत्म सम्मान तक ना बचा पाए धनानन में मेरे बच्चे मार दिया मेरी पत्मी को राजा अभिसार को बेच दिया पताई यह आजारिया फिर क्यों यूं हाथ लगाओ मैं इंशस्त्रों को व्यर्थ है व्यर्थ है व्यर्थ है व्यर्थ है व्यर्थ है नहीं आदी दिरा अगर कुछ बिविर्थ नहीं ना आपका ध्वनी भेधन ग्यान नापकी युद्द्धकला और नाहीं आपकी वीलता है हमारे समय का राजा व्यर्थ, व्यर्थ है, करूर आताताई धनानन्द, उसका प्रिच्वी पर होना व्यर्थ है. मेरी गणना के अनुसार, हमात्य राक्षस ने अपने विशेश सैनिक भेज दिये होंगे, जो किसी भी समय यहां पहुचते ही होंगे, हमें यहां से तुरंत निकल जाना चाहिए. हमात्व तुरंत भुट अधरा की मिसाल है जंतर सब्सक्राइब। अज़ जड़ दुट जबाई ओ जबाई ओ जबाई ओ तरगरदा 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 त्रग्डदा यहई यही हो पायल यही है वो पायल ने ने भाराज पारास मैं हो नहीं थी महाराजma ने बिच्छ नहीं किया में वो नहीं थी महाराज जान से मार दो से ले जाओ नहीं महाराज मैंने कुछ नहीं किया त्रगड़ा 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 जहां मूरा का धनानंद को मारने का प्रथम प्रयास विफल रहा था वहीं दूसरी और धनानंद के जैनिक कालदीव की तरफ तेजी से बढ़ रहे थे वो कालदीव जहां मूरा का बेटा चंद्रकुप्त वीर योधाओं से प्रशिक्षन ले रहा था जंद्रकुप्त तुमने मुझे इतना प्रभावित किया है कि मैं वर्षों से चली आ रही है अपनी शपत को तोड़ कर तो मैं सिखाने का नर्णय लेता हूँ मुझे पता चला क्या कुछ होने के बाद दि तुमने शक्रंद को शमा कर दिया और उसका मान भी रखा तो मवश्य ही जीवन में हम सबसे आगे जाओगे मैं इस बालक को ध्वनी भेदन युद्कला अवश्य सिखाऊंगा इतिहास में कुछ वे हैं जिनने सभी जानते हैं किन्तो आप उनमें से जो इतिहास के पन्नों में सबसे चमकने वाले हीनों को कड़कर शांती पूर्वक अपनी रहा पकड़ने दे हैं इब्राम्मन सदैव आपका रिनी रहेगा याद रहे स्रिष्टी में ध्वनी एक श्रोत की भादी है जो यदि तुम्हारे कानों में आ रही है तो कही न कहीं से यात्र करके अवश्य आ रही है यह यात्रा अगर तुम समझ जाओ तो आपने बजाओ का रास्ता धून सकते हो यह यह यूफ यह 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 ये जा इा यूpf यहीव यह यह अब हुआ है घय प्राइब करते हैं आचार ये कुछी दिनों में इस बालक ने अब प्रत्याशित प्रगती की है सत्य कहा आप नहीं अब हमें भी ये लगता है कि हमारे जीवन का कोई अर्थ है आचार मुझे तो ऐसा लगता है कि मैं इस धर्ती का सबसे भागी शाली वित्यार थी जिसे आपकी अशिरवात से इन महान योद्धाओं से शिक्षा ग्रहन करने का स्वभागी प्राव्त हुआ अचार क्या सदैव मैं इसे यहां सीखता नहीं रह सकता ये सब तो इतना कुछ जानते हैं मुझे तो ऐसा लगता है कि मुझे कुछ भी नहीं आता मुझे बहुत कुछ सीखना है अचार अती सरवत्र वर्जते अती किसी भी बात की बुरी होती है चंद्रकुप्त फिर वो चाहे सीखने की क्यों ना हो ज्यानकर्थ उसके उप्योग में और फिर समय कहा है हमारे पास इनके पास नियती के पास मेरी गणना के अनुसार अमात्य राक्षस ने अपने विशेश सेनिक भेज दिये होगे जो किसी भी समय यहां पहुचते ही होगे हमें यहां से तुलंत निकल जाना चाहिए मैंने इसे बहुत कुछ सीखा है और अब इस संकट की घड़ी में मैं इने चोड़ कर भाग जाऊ नहीं अचार मैं कहीं नहीं होगा हम सब यहां से तुलंच चल पड़ते हैं आप सब भी चलिए हमारे साथ हमारी नाओ की दो गश्टों में सभी द्वीप के उस पार हो जाएंगे अजारियत आप चंदरकुप को लेकर यहां से निकल जाएए हम सब तो जीवन में मिर्तियु से बहुत भाग चुके हैं पर अब समय आ गया है उससे आख मिलाने का साथियों भीर गदी से पहले ध्रानन के सैनिकों को पता दें कि आज भी हमारी भुशाओं में कितना बल है चलो शस्त्र उचाओं मैने छोड़कर नहीं जाओंगा अचारिया अचारिया आप इसे लेकर यहां से चले जाएं तब तक हम ध्रानन के सैनिकों को उल्जाए रखते हैं चलो चंदरकुप्रा नहीं अचारिया मैंने इसे बहुत कुछ सीखा है और अब इस संकट की घड़ी में मैंने चोड़कर बाग जाओं मैं बढ़े बड़े लक्ष बलीदान मांगते हैं ये अपने हिस्से का बलीदान देंगे चंदरकुप्रा मैंने कहा चलो चंदरकुप्रा जंडरग्ट्ट, यदि तुम अपने अचारे के साथ नहीं गए, तो मेरे बने Vince Не तो तुमें अचारे के साथिए, तुम मेरे साथ ही तुमे , तुमेसा कोछ नहीं करेएंक यार आप भी जानते हैं अधिजी मेरे लिए चले जाओ धनानंद से उचित बदा लेने के लिए चले जाओ अचारे आप बिना कोई शन कवाए चंदरकुप को शीगर तिशीगर लेकर यहां से प्रस्थान कीजी धनानंद को उसके पापों का दंड देने के लिए तुम्हें चलना होगा चंदरकुप्त अपनी मा के लिए तुम्हें चलना होगा चंदरकुप्त यह मेरा आदेश है चंदरकुप्त अचारे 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 अचार, हम एस समय उन्हें यू छोड़कर भगना नहीं चाहिए था। यो तुमें हम सब की भूमिका तैह होती है। और हम सब को अपनी अपनी भूमिका निभानी होती है। ना अधिक, ना कम। मैं अपनी भूमिका निभा रहा हूं तुम अपनी और वे सब अपनी अपनी। रोकर उन्सर्शेष्ट वीरों के बलिदान का अपमान मत करो चंद्रकुप्त। नियती तुमें भी बहुत कुछ कर दिखाने का अफसर आवश्य देगी। धनानंद के अत्याचारों का अन उसके अंत से ही संभव है। बड़े दुख के साथ कहना पड़ रहा है कि हमारी ढूनने वाली टुकड़ी इतने दिनों के अथक प्रयास के बाद भी चंद्रकुप्त का कोई पता नहीं लगा पाई है। मेरे पूछने पर उन्होंने बताया कि गुर्कुल के आसपास के समुचे वन प्रांत में उन्होंने चपा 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 छान डाला। पर उन्तुचंद्रकुप्त कहीं नहीं मिला। बड़े आश्चर्य की बात है। कि जिस बालक की वीरता और साहस से प्रभावित होकर के मैंने उसे पुरसकार के रूप में गुर्कुल में पढ़ने का उसर दिया था। वही चात्र आचारे सुखदेव की कक्षा में धनी भेदन का भ्यास करते हुए समस्त कक्षा के सामने खाई में गिर पड़ा। और इस प्रकारगिरा की ढूणने वाली तुकड़ी को भी नहीं मिला। तक्ष सिला की इतिहास में कभी ऐसी कोई दुरखटना नहीं घटी। मुझे तो कुछ समझ में नहीं आ रहा है। समझ में नहीं आ रहा है कि अचानक घटी हुई कोई दुरखटना है। या कि सोचा समझा है शणयांत। परंतु आज यदि चानक के हां होता तो इस बात का पता लगा ही लेता की चंद्रगुप्त के इस प्रकार से अद्रिश्य होने के पीछे कौन सा कारण है। अचारे अक्षे जानता है सचाई वही अंतिम समय चंद्रगुप्त के सबसे करीब था। अचारे वह तो रोगी प्रातना पत्र देकर घड़ जा चुका है। मेब पसा के अचारे मेब पसा के अचारे मेब पसा अचारे मेब पसा अचारे मेब पसा के अचारे हाँ अचारिक यह सच है कि चंद्र को अपने आप खाई में नहीं गिरा था उसे बोसे? बोसे ए ए उसे लोच अचको उसे लोच्च्चे लोचे लोच्थ मैं चोटी से अपने आप नहीं गया आम भीकार उसके मित्रों ने मुझे चल से खाई में टके अच्छा की मिसाल है चंद्रगुप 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 उसे उसे रुप जावक्षे उसे रुप चंद्रगुप चंद्रगुप उसे रुप चंद्रगुप उसे रुप चंद्रगुप उसे रुप चंद्रगुप उसे रुप चंद्रगुप कि शंद्रगुप्त कहां थे तुम अचार मेरे विचार से अक्षे उस दुरखटना के बारे में जानता हुश है परन्तु जो मेरे साथ हुआ उसके सद्मे के कारण कदाचे तुसे यह लगा होगा कि मैं चोटी से अपने आप नहीं गिरू आम्भिक और उसके मित्रों ने मुझे चल से खाई में ठगे लिए परन्तु सत्य तो यही अचारे कि द्वनी भेदन का अभ्यास करते समय मेरा पाओं पसंड के और मैं पहाड की चोटी से नीचे खाई में गिर किया जहाए एक भले व्यक्ति ने मेरे प्राण बचाए मेरा उपचार किया मुझे चलने फिरने के योग के बना इस कुलकुल में शिक्षा ग्रहन करने के योग के बना है इसमें किसी का कोई दोश नहीं है अचार तुम्हें सचपुच विश्रा से कि तुम्हारा पाँ फिसला था चंद्रगुप्त किसी ने शड्यंत्र नहीं किया था तुम्हारे साथ जी अचार मैं अभी भी यहीं कहूंग इस दुर्खट ना में किसी का कोई दोश नहीं अचारिक मेरी आप से एक नम्र प्रार्धना में वीर यात्रा वाले अप्यान का नेतरित्व करना चाता परंतु इस अभियान का नेत्रित्व तो इस वर शांभी कुमार कर रहा है जंद्रगोंत जानता हूं अचार परंतु मैं आंभी के साथ सीधी प्रतिस परधा के लिए तयार जो जीता वही सर्वश्रेष्ट माना चाहिए अब उसे दे देना हुसे सभा समात के जाती है हर अद्रवक हरोंए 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 सभाइब्स दूंस स्योगिषिंद statement के मैंने तुम्हें बचा कर तुम पर को यह कानिक है तो में तो मस्कों तुम्हारे उपाई सब किस सामने पराजद करना चाहिए और में तुम्हें पराजद करूँ गांबिक अब यहीं मेरा उत्ता रुगा तो हो जाओ तेया प्रदिस पर्दा के लिए हो जाओ